ये एक छोटी बच्ची है जिसने अपने आँखों से अपनी माँ को मरते हुए देखी, लेकिन यह बच्ची बता नहीं सकती है चूँकि ये एक महज एक साल की है। इनकी माँ की निर्मम तरीका से ससुराल वालों के द्वारा हत्या कर दी गई और लड़का पूरा परिवार फरार है। कारण क्या है, लड़की के माता पिता से समझिए। ये लड़की की माँ है, ये लड़की के पिता है। कैसे क्या हुआ आपकी बेटी के साथ?
हमारे बेटी के साथ यही हुआ से मार के चौकी पर अच्छी तरह से सुता दिया। सुता के सारा व्यक्ति भाग गया घर छोड़ के। अगल बगल के आदमी वहाँ से ही बच्ची के रोते देखा तो फ़ोन किया।
सर फोन कलकै से पैसा भरावे आयल है से सर।
तो और जो सर से मीटिंग उठाता है गांव वाले महिला सब
हम्म हम्म। कौन फोन किया था?
सर।
वहाँ के सर फोन किए।
हाँ सर जे हाँ तो तो देखलक तो कोई आदमी मिट्टी भरवावे सर जी गेलक तो कोई न रहे तो सर जी देखलक झाँकी पार के तो ऐसे सुतायल आ ई रोइत रहे छाती पर चढ़ के ओकरा।
बच्ची रो रही थी उस समय डेड बॉडी के पास। हाँ,
तो सर ढुक हाँ हाँ तो जाके ढुक के देखलक सर जी तो देखलक तो मरल तब जाके सर फोन कलक दरोगा के पास।
माँ के डेड बॉडी पे ये बच्ची रो रही थी। हाँ, बॉडी का हालात कैसा था, क्या क्या वहाँ पे दाग था बॉडी पर?
बॉडी पर सब तरह सब मारले उरले रहे सब तरह सब हाँ सब तरह सब तरह मारले उरले रहे से सब रहे।
हाँ, क्यों ऐसा किया गया आपकी बेटी के साथ, कारण क्या था?
अब कथी रही सब वही से ना सर जी जनतै हम सब तऽ जे तिलक दे जाइ से कऽ देबे कलियै। छओ साल कोनो तनिका मनिका शादीके भेलै न छओ साल शादीके भेलै।
हम्म, क्यों ऐसा किया गया आपकी बेटी के साथ, क्या कारण था?
आ भौजाइ से फँसल रहै हम कही सास सुधरतै बिहान सुधरतै।
कौन फंसा हुआ था भौजाई से?
ओ संजय दास।
आपकी बेटी के पति फंसे हुए थे भौजाई से,
हाँ हाँ भौजाइ से।
तो आपकी बेटी विरोध करती थी।
हाँ विरोध करैत रहै जब देखैत सामनेमे चल जैतै तब ओ अपन मर्दबाके कोई आदमी चेतैबे न करतै। ओ न मानै जबरदस्त रहै एगो आओर घटना ससुरोके खुद पाँच साल पहिले मारले है फँसरी लगा के।
अच्छा, कौन उनका ससुर?
हाँ न ओ उहे भौजाइए।
कौन मारा था उनको? भौजाई मारा ससुर को अपना।
हाँ वो अपना हाँ अपना ससुरके पाँच साल पहिले हमसे की मालूम न रहे सब चोरा नुका के सब शादी बियाह करा देल।
पता नहीं था आपको कि पहले भी घटना घट चुकी इस घर में, किसी की मौत हो चुकी है, आप लोग कुछ पता नहीं था, पता नहीं लगाए थे?
ना हमरा पता नहीं ना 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 हाँ ना हमरा ना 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 पता उता लगैली तब ना कोई बतैलक ओ जनवा।
लड़की जो शादी करवाए थे आप, लड़की का गांव का नाम क्या हुआ, कहाँ पर शादी करवाए थे?
हाँ
मल्लिकपुर में।
मल्लिकपुर।
मल्लिकपुर, राघोपुर थाना क्षेत्र।
हाँ, राघोपुर थाना क्षेत्र,
हाँ, मल्लिकपुर गांव।
मल्लिकपुर गाँव।
अभी तक कोई पकड़ में आया है ससुराल वाला सब?
कोई नहीं पकड़
ना अभी कोई अभी ना कोई नहीं कोई अयलक।
कोई नहीं आया है। इसका जो बाप जो इसकी माँ को मार के भागा है वो पकड़ में आया है?
हाँ ना ना।
वो जो आरोप लगा रहे हैं जिस पर आपकी इसके पिता का संबंध था उस भौजाई से, भाभी से, वो कहाँ है अभी?
हाँ अब कहाँ भागल सब से ना कहम सर जी अब भागल जाई घर छोड़ के।
सब भागल है घर छोड़ के, कहाँ है ना है सब।
हाँ बिने पर एक डेढ़ बजे दिनमे खबर काल्हि अयलक।
दिन में खबर आया था।
हाँ तऽ वही सब कोइ गेली साँझके से पहुँचबे कयली दूर पड़ल तऽ साँझके पहुँचली सब कोइ गाड़ी रिजर्व कऽ के गेली तऽ।
इनके अनुसार इनको खबर मिली लगभग डेढ़ बजे, लेकिन डेढ़ बजे से पहले मौत का तांडव लड़की के साथ हो चुका था। ये प्रमाण है, लेकिन ये बोल नहीं सकती है क्योंकि ये छोटी बच्ची है। आँख अपने आँखों से अपने माँ को मरते हुए देखी। दुर्भाग्य देख लीजिए, इस बेटी को अब देखभाल कौन करेगा? इसका पिता ही इसके माँ की हत्या कर दी। कारण था उसका चक्कर अपने ही भाभी से था। इनकी माँ, इनकी बेटी बार बार विरोध करती थी, लेकिन क्या करे, कुदरत का करिश्मा देखिए, वो पति, निर्दयी पति, दरिंदा पति संजय दास अपने भाभी के इश्क में इतना पागल हो गया था कि इनकी बेटी को मारकर छोड़ दिया। अब बेटी, ये जो बेटी है, रो रही थी, बिलख रही थी, रो रही थी, बिलख रही थी। यही बेटी का आवाज़ सुनकर जो आसपास पड़ोस के लोग थे, देखा कि रो क्यों रही बच्ची। तब बच्ची देखा गया घर में क्यों रो रही है, देखा कि इनकी बेटी की लाश सविता के पड़ी हुई है। तब जाके इनको फोन आया। ये है पूरी घटना। आपको कितना बाल बच्चा है?
चार लड़की है, एक लड़का है।
एगो तऽ मरिए गेलक।
एक मर ही गया ना।
मर गया तो अभी तीन बच गया बच्ची और एक लड़का है।
क्या इंसाफ में चाहते हैं आप?
और अब से जे हिसाब एकरा देबै से न होतै। अब एकरा तऽ हमरा जिन्दगीमे पढ़ाइके हमरा तऽ चोर गर्दनमे फाँसी चलिए गेल।
क्या कहिएगा उस दरिंदा को जिसने किया आपकी बेटी के साथ ऐसा?
अब एकरा पर रउआ सब जे निर्णय है जगह जमीन है घर दुआर है से एकरा पर नाम पर कोर्ट से चढ़वा दे जइयौ और कथी कहब।
यही चाहते हैं आप।
आ कुछ पैसा देवा दे जइयौ से एकरा हम प्रतिपाल करबै एकरा शादी बियाह पर लागे सोचबै।
आपकी बेटी बोला नहीं करती थी कि पति का सब हो रहा है, उसको अपने घर ले आते हैं आप, कहीं और शादी करवा देते हैं आप।
ले अबैत रही ले अबैत रही तऽ कहैत रही दोसर शादी करे तऽ कहै से गे माय न काहे दोसर बियाह करम दोसर बियाह करैमे नाम है से ओहि घरमे हम रहब।
देख लीजिए, सबसे बड़ा सवाल यह है, इस छोटी सी लड़की का क्या होगा? इसका दरिंदा पिता इसके माँ की हत्या करके भाग गया, ससुराल वालों से मिलकर हत्या कर दिया और अभी तक पुलिस पकड़ नहीं पाई है, खोजबीन जारी है। ये पिता अपनी बेटी का मुखाग्नि देकर अभी लौटे हैं। बस यही चाह रहे हैं, जिस तरह से इनके बेटी के साथ बेरहमी से मौत का घाट उतारा गया, जो ऐसा किया उसको सज़ा मिले। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है इनके द्वारा कि इस बच्ची के नाम पर जो भी ज़मीन जायदाद है पिता का, सब इसके नाम पर चला जाए ताकि इसका भविष्य संवर सके।
क्योंकि अब इस बच्ची का भविष्य अब इनके दोनों हाथ में है। इनकी उतनी उम्र नहीं है, ये पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल जिएंगे, उसके बाद जब ये बच्ची बड़ी हो जाएगी तो इसका कौन देखभाल करेगा। क्योंकि इस बच्ची ने मरते हुए अपने माँ को देखे, लेकिन इसका सबूत मान्य नहीं होगा। अब तो जांच का विषय है कैसे क्या हुआ है, लेकिन इनके अनुसार इनकी बेटी की निर्मम तरीका से घर में ही बेदर्दी तरीका से हत्या किया गया। दोस्तों, ये है कहानी। पति दूसरे साथ संबंध रखता है, अपने ही भाभी से संबंध रखता है, पत्नी बार बार विरोध करती है और एक समय ऐसा आ जाता है कि वो पति अपने पूरे परिवार वालों से मिलकर अपने ही पत्नी का निर्मम तरीका से मारकर बॉडी को घर में फेंक दिया जाता है, बच्ची को छोड़ दिया जाता है और खुद पूरा परिवार भाग जाता है। अंततः इस केस में यही हुआ कि ये माता-पिता जिस बेटी को अपने घर से विदा किए थे, बेटी तो नहीं इनके पास है, नतनी इनके गोद में है। अब ताउम्र इन्हीं नतनी के चेहरा में अपनी बेटी को तलाशेंगे ये, क्योंकि जिनसे ये शादी करवाए थे वो निकला दरिंदा। यह है इनकी कहानी। दोस्तों, इनके हित में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।